Hi guys, Online Help and Tricks channel पे आप सब लोगों का स्वागत है। आज की वीडियो में आप लोगों को मैं फिर से और एक लोन एप्लीकेशंस का रिव्यू दूंगा। इस एप्लीकेशंस का नेम है गो इंस्टॉलमेंट। तो गाइस, इस वीडियो के अंदर आप लोगों को मैं गो इंस्टॉलमेंट एप्लीकेशंस का लोन प्रोसेस के बारे में बताऊंगा और ये बताऊंगा कि ये एप्लीकेशन रियल है या फेक है और ये एप्लीकेशन सच में लोन प्रोवाइड करता है कि नहीं और आप लोगों को इस एप्लीकेशंस पे लोन के लिए अप्लाई करना चाहिए या नहीं चाहिए। तो गाइस, ज़रूर वीडियो को आप लोग इन तक देखिएगा और गाइस, अगर कोई चैनल पे नए विजिट किया है तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए। तो गाइस, चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस, गो इंस्टॉलमेंट एप्लीकेशंस को ओपन करने के टाइम पहला इंटरफेस आएगा लॉगिन का। लॉगिन करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाता है, maximum loan amount up to eighty thousand. तो नीचे गेट मनी नाउ का ऑप्शन है, वहाँ पे क्लिक करने के बाद आ जाएगा personal information, real name authentication और बैंक अकाउंट डिटेल्स। तो सारे डिटेल्स फिल करने के बाद नीचे कंटिन्यू का जो ऑप्शन है, कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आ जाएगा प्रोसेसिंग का ऑप्शन। तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट करने के बाद आप लोगों के सामने इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा, कॉन्ग्रेचुलेशन। तो नीचे गेट मनी नाउ का ऑप्शन है, वहाँ पे क्लिक करने के बाद आ जाएगा गेट लोन का ऑप्शन। तो ये पे लोन अमाउंट देख सकते हैं ट्वेंटी थाउजेंड और टेन डे सिलेक्ट करना होगा। तो मैं जो यहाँ पे टेन डे सिलेक्ट किया टू हंड्रेड सेवेंटी डेज़ के लिए। और नीचे आपको लोन अप्रूव भी दिखने को मिल जाएगा। अगर आप लोग इस एप्लीकेशन की तरफ से ट्वेंटी थाउजेंड लोन लेना चाहते हैं तो पहले लोन अप्रूव फी पे करना होगा फोर हंड्रेड एट्टी सेवन रुपीज़। और अगर आप लोग फोर्टी थाउजेंड लोन लेना चाहते हैं तो पहले लोन अप्रूव फी पे करना होगा फाइव हंड्रेड एट्टी सेवन रुपीज़। और अगर आप लोग एट्टी थाउजेंड लोन लेना चाहते हैं तो पहले लोन अप्रूव फी पे करना होगा सिक्स हंड्रेड एट्टी सेवन रुपीज़। तो मैं जो यहाँ पे लोन अमाउंट सेलेक्ट किया ट्वेंटी थाउजेंड, तो नीचे बोरो नाउ का ऑप्शन है, बोरो नाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे काफ़ी सारे पेमेंट का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा, credit card, debit card, wallet, Paytm, net banking, UPI, Google Pay. तो यहाँ पे कोई भी पेमेंट का ऑप्शन चूज़ करके अगर आप लोग गो इंस्टॉलमेंट एप्लीकेशंस की तरफ से ट्वेंटी थाउजेंड लोन के लिए पहले four hundred eighty seven rupees loan approve fee pay कर देते हैं तो आगे जाके गो इंस्टॉलमेंट एप्लीकेशंस की तरफ से आप लोगों को लोन नहीं मिलेगा। गो इंस्टॉलमेंट एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और ये एप्लीकेशन लोगों को लोन देने के नाम पे सिर्फ लोगों से लोन अप्रूव फी ले लेता है और आगे जाके लोन प्रोवाइड नहीं करता है। तो गाइस, गो इंस्टॉलमेंट एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई ना करें और लोन के लिए पहले लोन अप्रूव फी पे ना करें, नहीं तो आगे जाके आप लोगों के साथ भी फ्रॉड हो जाएगा। तो गाइस, अभी आप लोगों को मैं गो इंस्टॉलमेंट एप्लीकेशंस का रिव्यू दिखाऊंगा कि क्रिटिकल पे इस एप्लीकेशंस के बारे में क्या रिव्यू दिया गया है। तो पहला रिव्यू देख सकते हैं, they take first money, do not use this app, fake loan app. नीचे और ये कहा गया है कि पैसा लेने के बाद कोई रिस्पॉन्स नहीं होता। तो गाइस, गो इंस्टॉलमेंट एप्लीकेशंस के बारे में क्रिटिकल पे जो रिव्यू दिया गया है, रिव्यू देख के आप लोगों को पता चल गया होगा कि गो इंस्टॉलमेंट एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है। तो गाइस, गो इंस्टॉलमेंट एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और आप लोग इस एप्लीकेशंस पे लोन के लिए अप्लाई ना करें और लोन के लिए पहले लोन अप्रूव भी पे ना करें। और गाइस, जो भी बंदा इस वीडियो को देख रहा है ज़्यादा से ज़्यादा गो इंस्टॉलमेंट एप्लीकेशंस को रिपोर्ट कीजिए ताकि जल्द से जल्द ये सब एप्लीकेशंस को प्ले स्टोर की तरफ से रिमूव किया जाए, ताकि आगे जाके किसी के साथ किसी भी तरह की फ्रॉड ना कर सके। तो गाइस, यही था आज का एक छोटा सा जानकारी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखना। जय हिंद, वंदे मातरम।